एक सफल जीबन की चावी ही है ग्रोथ। आप अगर हर रोज अपने आपको ग्रोख करते जा रहे हो और चैलेंज करते जा रहे हो तो फिर आप उस जीबन को पाने वाले हो जो आप बाकी में चाते हो और अगर वो नहीं है तो फिर आप बस सफर करते जाओगे। आपके माइंड तो मसल्स की तरह ही है, आप जितना जादा चैलेंजिस का सामना करते जाओगे, आपके मन भी उतना ही जादा मजबूत बनता जाएगा. जब आप अपने आपको एक लिमिट के बाहर पुस्ट करोगे, जब आप सीखोगे कि आपको अपना काम कैसे करना है, तो फिर आप तो बैसे ही करो करते जाओगे. एक मजबूत मन कभी भी लोगों को ये हक नहीं देता, कि लोग खुछ भी आपको सला देकर चले जाए. ये बस अपना ही रास्ते से बस चलते चले जाती है. एक मजबूत मन सफलता को हासिल करने से बहुत पहले ही उसे देख लेता है, और ये आपको आपके सपनों को बासतव का रूप देने के लिए काम करने को मजबूत कर देता है. सबल लोगों ने ये कहा है आप अगर सीखना ही नहीं चाते हो तो फिर आपको कोई भी मदद नहीं कर सकता आप अगर सीखने के लिए निन्य ले लेते हो तो फिर आपको कोई भी नहीं रोक सकता अपने जीवन को बस सीखने की मानसिक्ता के साथ ही जीओ हर एक दिन खुद को और ज़दा बहतर बनाने के लिए नया मौका है हर रोज better choices बनाते जाना होगा जो एक समय के बाद एक better life बनाएगा हर रोज हमें हमारे हर काम की, हर एक action की responsibility लेना होगा आपको खुद से बस ये पूछना होगा कि क्या मैं अपने काम को better कर सकता हूँ कैसे मैं अपने आपको एक उचाया में ले जा सकता हूँ आप सफल नहीं हो, इसका जमेदार दूसरा कोई भी नहीं है इसका जमेदार सरिप और सरिप आप हो आप कैसे अपने आपको बेटर कर सकते हो हाँ बिल्कुल आप कर सकते हो आपके साथ क्या हो रहा है या फिर आपके अंदर क्या चल रहा है उससे किसी को भी कोई भी फ़र्क नहीं परता है आपको ही हर वक्त ये decision लेना होगा कि हर एक परिस्थिती में आप कैसे react करोगे इससे आप अपना feeling को भी control कर पाओगे सच बात ये है कि दुनिया के हर एक इनसान के अंदर ये ताकत जरूर होता है कि अपने भागग को बदल सके आपके जीवन तभी fulfilled होगा जब आप अपने जीवन की सारे areas को अच्छे से grow करोगे अपने आप से commitment करो कि आप अपने जीवन को पूरी तरीके से improve करोगे हर वक्त ये सोचो कि आपके जीवन एक साल बाद कैसा होगा तीन साल बाद कैसा होगा पांच साल बाद कैसा होगा साइध आप एक मिलियोनर बन सकती हो, क्या आप ये कर सकती हो, हाँ बिल्कुल आप कर सकती हो, हर वक्त अपने अंदर एक लर्निंग एटिट्यूड रखो, एक डेडलाइन बनाओ और उसके उपर काम करते रहो